बिहार के हाजेपुर ओद्योगिक छेतर इस्तत राज फ्रेश दूद फैक्टरी में भीशन हाथसा हुआ है। अमोनियम गैस के टैंक में रिसाव से एक मजदूर की मौत हो गई। जबकि आसपास के इलाके में एक सो से अधिक लोग की तब्यद बिगर गई है। बता दें कि सदर अस्पताल में कम से कम 35 लोगों को भड़ती कराये गया जिनमें से कई को बहतर इलाज के लिए पटना रेफर कर दिया गया है। वहीं कई लोगों का प्राइविट अस्पतालों में इलाज चल रहा है। गैस लीक होने से फैक्टरी के दर्जन भर मजदूर और करमचाडी बिहोस हो गई। घटना रात की है जब गैस रिसाव से हर कम पमच गया। आसपास के लाके में सौ से अधिक लोगों को सास लेने में तकलीफ होने लगी। सभी एक एक कर बिहोस होने लगी। अनका इलाज विविन अस्पतालों में कराया जा रहा है जिनकी हालत अब कुछ की ठीक बताई जा रही है तो वहीं कुछ को पटना रेफर कर दिया गया है। अधियोगिक छेत्र इस्तित राज फ्रेश दूल फैक्टरी में अमोनियम गैस का सिलेंडर लीक होने से दो दरजन करमी सभी बिमार पर गए जहां एक की मौद भी हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही जिले के वरे अधिकारी घटना स्तल पर पहुँचे। घटना की जानकारी मिलते ही कई दमकल की गाड़िया मौके पर पहुँची। मामला वैसाली जिले के अधियोगिक ठाना छेत्र के अधियोगिक छेत्र इस्तित राज फिर्श दाइरी का है। मृतक की पहचान मनेर निवासी दीनानात सिंग के रूप में की गई है। वही मजदूरों का कहना है कि काम करने के दोरान फैक्टरी में अमोनिया गैस रिसाव होने लगा। अमोनिया गैस रिसाव से लगबग दरजन भर मजदूर बिखोंस हो गए। मौके पर अफ़रा तफडी का महौल बन गया, सभी मजदूर इधर उधर भागने लगे। इस्थाने लोगों ने सभी को इलाज के लिए सदर अस्पताल पहुँचाया। घटना की सूचना मिलते ही डीम यशपाल मीना, स्पी रवीरंजन कुमार, स्डीम विनोद कुमार, स्डीयो अरुन कुमार, स्डीपी ओ, आउम प्रकास और द्योगिक थाना छेत्र, मुकेस कुमार, पुषपेंद्र समीत, भाड़ी संख्या में पुलिस बल मौके पर पहुँची और फिलाल लोगों क इलाज करवाया जा रहा है। राज़ दूद प्लांट और फ्रीडम पाइप फैक्टरी में करीब दो किलोमीटर की पड़िधी में अमोनिया गैस की दुरगंत फैल गई। देद रात तक पानी का बहुचार इलाके में किया गया। डियम ने बताया कि राज़ फ्रेश फैक्टरी में अमोनियम गैस रिसाव के वज़े से एक व्यक्ति की मौत हुई है वहीं कई लोग इसके चपेट में आए हैं। EuroReport News PR Live, Patna EuroACH